देश की सबसे चर्चित I A S Tina Dabi एक बार फिर सुर्खियों में हैं। Social media trending में भी वो इस वक्त टॉप पर ट्रेंड कर रही हैं। उनके इस ट्रेंडिंग की वजह है उनका ट्रांसफर। दरअसल पांच सितंबर की देर रात को जारी ट्रांसफर लिस्ट में I A S Tina Dabi को Rajasthan के सरहदी जिले बाड़मेर का जिला कलेक्टर बनाया गया। इससे पहले वो सरहदी जिले जैसलमेर की जिला कलेक्टर रह चुकी हैं। जैसलमेर Rajasthan का सबसे बड़ा और देश का तीसरा सबसे बड़ा जिला है, जिसका क्षेत्रफल अड़तीस हजार चार सौ एक वर्ग किलोमीटर है। बाड़मेर जिला भी Rajasthan का दूसरा बड़ा जिला है, जिसका भूभाग अट्ठाईस हजार तीन सौ सतासी वर्ग किलोमीटर है। इन दोनों जिलों की सीमाएं पाकिस्तान से लगती हैं। जैसलमेर जिला कलेक्टर रहते हुए Tina Dabi ने खुद अपनी प्रेगनेंसी को लेकर राज्य सरकार को पत्र लिखा था कि राजधानी जयपुर में नॉन फील्ड पोस्टिंग दी जाए। उनकी अर्जी स्वीकार की गई और उसके बाद उन्होंने बेटे को जन्म दिया। मैटरनिटी लीव पर गई Tina Dabi की वापसी हुई तो राज्य सरकार ने उन्हें ई सी एस आयुक्त पद पर पोस्टिंग दी थी। अब मां बनने के बाद उन्हें फिर से कलेक्टर बनाया गया। सरहदी जिले बाड़मेर की कलेक्टर बनी Tina Dabi की यादें आज भी जैसलमेर के लोगों के जहन में बसी हुई हैं। जब वो जैसलमेर की कलेक्टर रही थी तो उनके कार्यकाल के दौरान किए गए नवाचार को लोग आज भी याद करते हैं। उनके कार्यकाल में जब पाक विस्थापितों को अतिक्रमित भूमि से बेदखल किया गया तो तत्कालीन कलेक्टर Tina Dabi ने पाक विस्थापित परिवारों के लिए पुनर्वास के प्रयास किए। उनके प्रयास रंग लाए और बेघर हुए पाक विस्थापित परिवारों को घर मिल गए। सैकड़ों परिवारों ने Tina Dabi के प्रयासों की तारीफ की। खासतौर पर महिलाओं ने Tina Dabi का भरपूर आभार जताया। अब उन्हें बाड़मेर जिले की जिम्मेदारी मिली है। ऐसे में इस बड़े जिले के लोग भी Tina Dabi के कलेक्टर बनने से बेहद उत्साहित हैं। जिले के लोगों को भी नवाचारों की उम्मीद है। I A S Tina Dabi के पति प्रदीप के गावंडे को भी राज्य सरकार ने जिला कलेक्टर बनाया है। उनको जालौर जिले में कलेक्टर बनाया गया। जालौर और बाड़मेर दोनों जिले पास पास ही हैं। सरकार ने पति पत्नी को आसपास के जिलों की जिम्मेदारी दी है। बाड़मेर और जालौर के जिला मुख्यालय की दूरी केवल डेढ़ सौ किलोमीटर है। करीब एक घंटे में बाड़मेर से जालौर या जालौर से बाड़मेर की दूरी तय की जा सकती है। प्रदीप गवांडे को भी सरकार ने दूसरी बार कलेक्टर बनाया है। इससे पहले वो जुलाई दो हज़ार बीस से जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक चुरू जिला कलेक्टर रह चुके हैं।